जय हिंद दोस्तों, नमस्कार, मैं आनंद विश्वकर्मा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सबकी सबसे फेवरेट क्लास में। आज हम करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर की प्रैक्टिस सेट। तो आ जाओ बेटा, फटाफट आ जाओ आप लोग और बताओ कैसी चल रही है पढ़ाई आप लोगों की, कैसी चल रही है, कैसी एनर्जी है बेटा, कहीं लूज तो नहीं हो गए? वेकेशंस खत्म होते ही नींद तो भर भर के तो नहीं आ रही, क्योंकि वेकेशंस में आपने खूब खूब नींदें मारे होगे बच्चा, पूरा पूरा दिन सोया है, क्या फिर से वैसी हकीकत तो नहीं हो रही है ना बेटा? ध्यान रखना कि बहुत ही गोल्डन फेज हमारा चल रहा है बच्चा, क्योंकि 10th की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, तो उसके अकॉर्डिंगली आपको वेल प्रिपेयर होना पड़ेगा। तो बैक टू द वापस आ जाओ अपनी पूरी एनर्जी के साथ में और लग जाओ, क्योंकि ये हमारा पहला साल जो होता है ना बच्चा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है बोर्ड के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि इसके बाद हम लाइफ में हर वो चीज़ सीखते हैं, हर वो कंपटीशन में पार्टिसिपेट करना जान जाते हैं कि कैसे किसी चीज़ को यूटिलाइज़ किया जाता है। यहाँ से हम अपने सीखते हैं एनर्जी को, यहाँ से हम अपने सीखते हैं कैसे एक्सपीरियंस लेकर के हम आगे बढ़ेंगे, कितनी स्टडी करनी पड़ेगी, कितना हम बैठ करके पढ़ाई कर सकते हैं, ये सब कुछ आपको 10th सिखा देगा बेटा। तो वेल प्रिपेयर रहो इसके लिए और आ जाओ, बता दो अपने दोस्तों को, बुला लो कि कैसी चल रही है, फटाफट आ जाओ, स्टार्ट करने वाले हैं हम अपनी एक्सरसाइज। जैसा कि हमारा एक सीरीज चल रही है, सीरीज का नाम है बेटा, पहले हम NCERT खत्म करते हैं, कॉन्सेप्ट के बाद NCERT खत्म करते हैं एंड then most important की तरफ चलते हैं। तो हमारे, हम अपने थर्ड चैप्टर्स में यानी linear equations in two variables में, इसमें हमने थ्री पॉइंट पहले कॉन्सेप्ट खत्म किया, फिर 3.1 खत्म किया, फिर 3.2 भी फिनिश कर दिया है। आज हम करने जा रहे हैं बेटा 3.3 के क्वेश्चन नंबर 1 के क्वेश्चंस। मैं बहुत स्लो, बहुत धीरे धीरे, ज़्यादा वीडियो लंबी ना जाए इसके लिए मैं कुछ कुछ पार्ट्स में मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ बेटा, कि ताकि आप इसको फटाफट देख लो, जो भी प्रॉब्लम्स क्वेश्चंस में आ रही हैं इसको ख़त्म करो और उसके साथ साथ रिविजन्स करते रहो। NCERT की जिम्मेदारी मेरे पे छोड़ दो बच्चा, मैं ऐसे ही आपको कंप्लीट करवा दूंगा साइड बाय साइड। तीसरा चैप्टर चल रहा है हमारा, मे भी हो सकता है आज या उसके नेक्स्ट सेशन में हम 3.3 भी कंप्लीट कर लें और हमारा थर्ड चैप्टर कंप्लीट हो जाए, फिर फोर्थ स्टार्ट हो जाएगा बच्चों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले, क्वेश्चंस को सॉल्व करना है NCERT, यानी आज का हमारा टॉपिक रहेगा एक्सरसाइज 3.3, इसको कंप्लीट करेंगे। देखते हैं, आइए पहला क्वेश्चन दिख रहा है बेटा, पहला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, ध्यान से समझिए। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि भैया सॉल्व कीजिए Pair of Linear Equations को by the elimination method and the substitution method. हमने 3.2 में भर भर के सब्स्टिट्यूशन मेथड किया है बच्चा, तो यहाँ पर इस पर आप करोगे काम, क्योंकि अगर आपको नहीं पता है कि सब्स्टिट्यूशन मेथड होता क्या है तो बेटा फटाफट जाना 3.2 के सारे क्वेश्चंस को देख लेना। आज मैं सिखाऊंगा एलिमिनेशन मेथड, मतलब एग्जाम में अगर आपको ये याद रहे, क्योंकि ऑलरेडी मैंने आपको कॉन्सेप्ट तो सिखा दिया है, कॉन्सेप्ट की क्लास वीडियो है इसमें, डिस्क्रिप्शन में ही सारे लिंक हैं बच्चा, जा करके उसमें पहले पूरी वीडियो ख़त्म करो। अगर आप पहले दिन आज आपकी पहली क्लास हो तो पहले उसको ख़त्म करो, फिर आज इसको प्रैक्टिस करना बच्चा। तो याद रखना कि जो एलिमिनेशन मेथड होता है ना बेटा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। रीज़न क्यों सर, ऐसा क्यों बोल रहे हो आप? क्योंकि जब क्वेश्चंस आपसे कुछ भी डिमांड नहीं करता है, जब भी आपके पास वर्ड प्रॉब्लम आते हैं ना बच्चा, लीनियर इक्वेशंस के या फिर क्वाड्रेटिक इक्वेशंस भी सॉल्व करोगे उसमें भी वर्ड प्रॉब्लम आएंगे, तो इन सब केस में ना हमें ये ध्यान में रखना पड़ता है बच्चा कि यहाँ पर जितने भी जितने भी एलिमिनेशन मेथड के क्वेश्चंस आएंगे उनको विदाउट एनी, मतलब जो भी क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे ना उनको सॉल्व इसी तरीके से करना पड़ेगा, यानी एलिमिनेशन मेथड से ही सॉल्व करना पड़ेगा। वो आपसे पूछे या ना पूछे, लेकिन आपको सॉल्व इन्हीं से करना पड़ेगा बेटा। ऐसा क्यों बेटा, ऐसा क्यों सर, आप क्यों ऐसा बोल रहे हो कि नहीं इसी क्वेश्चन से इसी से करेंगे? बच्चा ये है ना क्योंकि बहुत इजी होता है और इसका पढ़ाने का तरीका, इसका सॉल्व करने का तरीका मैंने आपको बता दिया था। क्या करना होता है कि नहीं दो वेरिएबल से एक से दोस्ती करो, उसके कॉफिशिएंट को इंटरचेंज करो, मतलब इंटरचेंज करके मल्टीप्लाई कर दो पूरे इक्वेशंस में, आप, आपके पास लीनियर इक्वेशंस आ गई, फिर कोई ना कोई कट जाएगा, दूसरा आ, दूसरे की वैल्यू मिल जाएगी, उस वैल्यू को किसी भी इक्वेशन में पुट करके दूसरे की वैल्यू निकाल दोगे। कैसे, आइए देखते हैं बेटा। पहला क्वेश्चन लिखा है x plus y, x plus y equals to five, ठीक है, इक्वेशन वन है बच्चा ये। दूसरा क्या है सर? सर दूसरा है two x minus three y equals to four, दूसरा इक्वेशन। अब हमें ये ध्यान में रखना है बच्चा कि जब भी एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना हो, अगर क्वेश्चन में कोई भी मेथड ना गिवन हो तो भी आप एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करोगे, और क्वेश्चन में ये डिमांड कर रहा है कि आप इस, इससे सॉल्व करो तो करना ही करना है। अब इसका रूल क्या कहता है कि किसी भी एक वेरिएबल, देखो दो वेरिएबल है हमारे पास, एक एक्स है दूसरा वाई है। जब भी हमारे पास दो वेरिएबल्स होते हैं ना बच्चा, तो उनमें से किसी एक वेरिएबल से बात करते हैं, दोस्ती कर लेते हैं। दोस्ती करने का मतलब उससे बोलेंगे भैया एक काम करो, अभी तुम दोनों ना एक साथ सॉल्व नहीं हो रहे हो, तो एक तुम चले जाओ कुछ देर के लिए, कुछ देर के लिए रास्ता हटा दो अपने यहाँ से, सो that मैं दूसरे वाले से बात करके उससे निपटा दूँ, फिर उसकी वैल्यू जो भी मिलेगी मैं किसी क्वेश्चन में रख करके आपकी भी वैल्यू निकाल लूँगा। तो इन भाई साहब से बोलूँगा कि एक काम करते हैं, चलो एक्स और एक्स को हटाने का ट्राई करते हैं। तो इन भाई साहब के पास कोई नंबर नहीं है, इनके पास टू है, तो मैं बोलूँगा एक काम करो, तुम अपना टू उठा करके इस सारे नंबरों को दे दो, सारे लीनियर इक्वेशन के कोफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर दो। तो हम क्या करेंगे बेटा, इस टू को उठाएंगे, इस टू को उठाएंगे और इससे पूरे इक्वेशंस में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो करो बेटा क्या हो जाएगा, two x plus two y equals to two five ज़ा टेन, इक्वेशन नंबर थ्री मिल गया हमें। आई बात समझ में? जी सर आ गया। अब देखो ध्यान से बच्चा, अब अगर इन दोनों इक्वेशंस को सेकेंड और थर्ड को देखा जाए, लिखना पड़ेगा अगर from equation second and third को अगर हम सब्ट्रैक्ट करें तो नीचे का साइन चेंज होएगा, minus minus minus, plus two x minus two x से cancel, minus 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 three two मिलके five y equals to minus ten में से फोर लेस करेंगे तो माइनस सिक्स, ये कट जाएगा, y की वैल्यू सर आ जाएगी सिक्स डिवाइड बाई फाइव।
सर y की वैल्यू हमारे पास सिक्स डिवाइड बाई फाइव तो आ गई है। अब क्या करना है बच्चा, अब हमें करना है, अब हमें करना है इस y की वैल्यू को किसी दूसरे इक्वेशन में पुट करो, किसी भी इक्वेशंस में। आप इसमें पुट कर सकते हो, आप इसमें पुट कर सकते हो, आप किसी में भी वन टू थ्री में से जिसमें भी आपका मन करे बेटा y की वैल्यू को पुट कर दो, आपको x की वैल्यू को मिल जाएगी। बस याद रहे कि जिसमें भी आप पुट करोगे उसमें दोनों वेरिएबल प्रेजेंट होने चाहिए। आ जाओ, हम करेंगे पुट x, सॉरी y है ना, y equals to six divide by five in equation, कौन से इक्वेशन में करें बेटा, चलो वन में ही कर लेते हैं। वन में क्या है, x plus y equals to five है, ये हमारा वन इक्वेशन है। तो x की जगह पे x की वैल्यू लिख दिया, y के जगह पर सिक्स अपॉन में फाइव लिख दिया बेटा, ये हो जाएगा फाइव, यानी x की वैल्यू फाइव, ये प्लस था, इधर जाकर के क्या बन जाएगा माइनस सिक्स अपॉन में फाइव। इसको वन करेंगे तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा बेटा ऐसे, तो फाइव फाइव जा कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव सर, सिक्स वन जा सिक्स, फाइव वन जा फाइव, लेस करेंगे तो कितना आ जाएगा सर नाइनटीन डिवाइड बाई फाइव। इसका मतलब x की वैल्यू सर कितनी आ गई, सर x की वैल्यू नाइनटीन डिवाइड बाई फाइव आ गई है। ये हमारा आंसर हो जाएगा। सर x की वैल्यू वो रह गई, y की वैल्यू ये आ गई, दोनों इक्वेशंस हमारे पास मिल गए हैं बच्चा। अब हमारे पास क्वेश्चंस आ चुके हैं जिसकी वैल्यू को हमने सेटिस्फाइड कर दिया है बेटा। तो इस तरीके से एलिमिनेशन, बस एलिमिनेशन में एक चीज़ का ध्यान रखना है बच्चा, हमें ध्यान क्या रखना है कि बस किसी एक वेरिएबल से दोस्ती करना है और उसको हटाना है। और उसको हटाने के लिए क्या करना होगा, सिंपल सा, इन वाले भाई साहब, पहले वाले लीनियर इक्वेशंस के जिस वेरिएबल को हटाना चाहते हो उन वाले भाई का साहब की जो कोफिशिएंट होंगे, अगर कुछ नहीं है मतलब वन मान लिया करो आप, उस वन से दूसरे वाले में पूरा मल्टीप्लाई कर दो और दूसरे वाले के जो भाई साहब जिनको आप हटाना चाहते हो उनके वेरिएबल से, बस सेम वेरिएबल रहेगा ना, एक्स एक्स वाले की बात कर रहे हैं हम, तो एक्स के जो कोफिशिएंट होंगे उन वाले भाई साहब को उठा करके पहले इक्वेशंस में पूरे में मल्टीप्लाई कर दो, जस्ट लाइक दैट, ऐसे हमने मल्टीप्लाई कर दिया। फिर से दो नए आपके पास इक्वेशन होंगे, उनको ऐड या सब्ट्रैक्ट जैसे डिमांड कर रहा है क्वेश्चन वैसा करके एक की वैल्यू निकाल लो, उसकी वैल्यू फिर किसी भी इक्वेशन में जो पहले आपको पास गिवन था या फिर आपने जो मल्टीप्लाई करके लाया है उसमें से मल्टीप्लाई किसी में भी रख दोगे, आपके पास एक्स की वैल्यू आ जाएगी या वाई की वैल्यू जो भी आपके पास मिली थी वो दूसरे की वेरिएबल की वैल्यू को बता देगा। क्लियर बच्चों, डन, कोई डाउट नहीं? वेरी गुड। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। ये रहा आपका दूसरा question, three x plus four y equals to ten and two x minus two y equals to two. मैं आपको एक मिनट का समय देता हूं, फटाफट आंसर बताओ बेटा। चलो तीस सेकंड का समय देता हूं, एक एटलीस्ट एक वेरिएबल की वैल्यू बताओ जल्दी फटाफट।
हो गया डन। चलो आ जाओ, देखो बेटा पहला इक्वेशन क्या है बेटा, three x plus four y equals to ten हमने ले लिया। दूसरा क्या है, two x minus two y equals to two, दूसरा इक्वेशन हमने ले लिया बेटा। अब सर देखो यहाँ से तो हमें एक ही चीज़ पता चल रही है, क्या सर जी पता ये चल रही है कि हमें अगर x की वेरिएबल को या y की वेरिएबल को हटाना है किसी एक को, तो यहाँ पे किसी के पास भी वन नहीं है, मतलब हमें क्या करना पड़ेगा, कुछ नहीं सोचना है, इन वाले भाई साहब से बोलूँगा कि भैया तुम यहाँ से उठ जाओ और इसमें पूरा मल्टीप्लाई कर दो, और इन वाले भाई साहब से बोलूँगा भैया तुम यहाँ से हट करके इन वाले भाई साहब में पूरा मल्टीप्लाई कर दो। चलो करके दिखाओ बेटा, टू को उठाओ पहले में मल्टीप्लाई करो, टू थ्री जा कितना हो जाएगा सिक्स एक्स। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको multiplying two in equation first and three in equation second. हमने टू से फर्स्ट में मल्टीप्लाई कर दिया और थ्री से सेकंड में मल्टीप्लाई कर दिया। जो भी काम करोगे आप उसको आपको लिखना पड़ेगा बच्चों, नहीं लिखोगे तो मार्क्स कट कर लिए जाएंगे आपको। स्टेप स्टेप मार्किंग में यही खास ध्यान रखना पड़ता है। अब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा सर? सर जी ये वैल्यू दिखाएगा हमको टू थ्री जा six x plus two four जा eight y plus two ten जा ट्वेंटी। इक्वेशन नंबर तीसरा हो गया सर, क्योंकि पहला और दूसरा तो था। अब दूसरे में थ्री टू जा six x minus six y minus three two जा सिक्स इक्वल्स टू थ्री टू जा सिक्स, ये हो जाएगा सर फोर। समझे यहाँ तक बेटा? थ्री और फोर, वन टू थ्री फोर मिल गया। अब सॉल्व करो, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। क्या करेंगे बेटा? सब्ट्रैक्शंस। क्यों सर? दोनों का साइन सेम होता है तो सब्ट्रैक्शंस करते हैं। जिस वेरी एक चीज़ और याद रखना बच्चा, जिस वेरिएबल को हमें हटाना हो, अगर हम हमने उनके दोनों कोफिशिएंट को सेम कर दिया है तो अगर दोनों साइन डिफरेंट होंगे तो ऐड करोगे, और अगर उन दोनों के पास जो साइन होंगे चाहे प्लस हो चाहे माइनस, अगर दोनों सेम है तो सब्ट्रैक्ट करोगे आप। तो सर देखो इन दोनों को हमने इक्वल करना था, कोफिशिएंट तो सेम है बट साइन भी सेम है, इसलिए हमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा और नीचे के सभी साइनों को चेंज करना पड़ेगा। तो सर हमने चेंज तो कर दिया, आप आंसर बता दो, कर लो भैया। ये कट जाएगा पूरा, एट एट सिक्स कितना हो जाएगा sir, fourteen y equals to twenty में से सिक्स लेस करेंगे सर फोर्टीन, तो y की value sir fourteen divide by fourteen, ये कट जाएगा तो y की वैल्यू सर आ जाएगी वन।
अब अगर y की वैल्यू वन आ गई है सर तो नेक्स्ट क्या करें हम, कुछ नहीं करना है बच्चा, बस हमें जैसा जैसा पूछ रहा है उसके उसके अकॉर्डिंगली चलना है। कैसे देखो, y की वैल्यू वन आ गई, अब आपकी मर्जी बच्चा, चाहे आप फोर में रखो, चाहे थ्री में रखो, चाहे टू में रखो, चाहे वन में रखो, कहीं पर भी y की वैल्यू रख दो, x की वैल्यू सब में सेम आएगी। तो देख लो किसमें आप जिसमें बताओ उसमें रख दो बेटा, चलो दूसरे में रख देते हैं। हम रखेंगे put y equals to one in equation second, second में रख दिया। क्या इक्वेशंस कहता है, two x minus two y equals to कितना है बेटा, टू। ठीक है, डन। चलो आगे देखो, हम रखेंगे y की वैल्यू को वन, तो two x minus two into one equals to two, then two x minus two equals to two, then two x equals to two plus two, then two x equals to four. तो सर x की वैल्यू फोर डिवाइड बाई टू, one जा टू जा, यानी x की वैल्यू सर आ गई टू। ये हमारा आंसर हो गया। सर y की वैल्यू वन आ गई और सर x की वैल्यू टू आ गई। इस तरीके से आप क्वेश्चंस को सॉल्व भी कर लोगे, और अगर आपको चेक करना है ऑन the spot कि हमारा जो आंसर x और y का आया है सही या नहीं, रख करके देख लो बेटा। पहले वाले में देख लो तो थ्री टू जा सिक्स, x की वैल्यू टू आई ना, थ्री टू जा सिक्स प्लस फोर वन जा फोर, तो सिक्स प्लस फोर टेन आ गया, बहुत अच्छा। टू थ्री टू टू जा फोर माइनस टू वन जा टू, तो फोर में से टू लेस करेंगे तो टू आ गया। मतलब जो भी वेरिएबल की वैल्यू आप निकालो बच्चा ऑन the spot जो इक्वेशन आपके पास क्वेश्चन में गिवन है उसमें एक्स और वाई के प्लेस पर रख के देख लो। अगर लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड आ जाता है तो ऑन द स्पॉट आपको पता चल जाएगा कि आपने जो क्वेश्चन का सोल्यूशन किया है वो सही है या नहीं है। अगर कुछ भी गलती रही है तो कभी भी left hand side right hand side के बराबर नहीं आएगा, और अगर आ गया तो फिर उस क्वेश्चन को कोई भी गलत नहीं कर सकता, ना एग्जामिनर कर सकता है ना क्वेश्चन बनाने वाला। ठीक है बच्चों, क्लियर? यहां तक समझ में आ गया पूरा डिटेल में? कोई डाउट, कोई प्रॉब्लम? पक्का समझ में आ रहा है? गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं बच्चों, तीसरे क्वेश्चन पर आ जाते हैं। चलो क्वेश्चंस पढ़िए, पढ़िए क्वेश्चंस। देखो बेटा, पहला क्या क्वेश्चन दिया है, थ्री थ्री पहला इक्वेशन है three x minus five y equals to, sir minus four को अगर इधर भेज दूंगा तो फोर हो जाएगा, इक्वेशन वन। दूसरा इस प्लस टू वाई को इधर भेज दूंगा तो माइनस हो जाएगा, यानी nine x minus two y equals to seven, equation number two. दोनों इक्वेशन आ गया। फिर किसी एक को, अब ध्यान में रहे बच्चा, आप किसी वेरिएबल को इक्वल कर सकते हो। चलो इस बार y के वेरिएबल को इक्वल करते हैं, y के वेरिएबल को इक्वल करते हैं। हम बार बार x को क्यों कर रहे हैं ये दिमाग में मत फिट करना, क्योंकि हम बेटा हमेशा x से ज़्यादा रिलेट कर पाते हैं। समझ तो गए हो गए आप लोग, है ना बच्चा, क्योंकि x हमारी लाइफ का सबसे फे, फेवरेट अल्फ़ाबेट है। जितने भी Maths पढ़ने वाले, Maths से प्यार करने वाले, उनको x से बहुत खास लगाव होता है। सही बोल रहा हूँ, है ना? तो चलो, तो इसीलिए हम x को बार बार ना करके आज हम y वाले भाई से दोस्ती करेंगे और इनको हटाने का ट्राई करेंगे। आइए क्या करेंगे बच्चा, इसके बात करेंगे कि भैया तुम अपने नंबर को उठाओ। क्या लिखेंगे, multiply multiplying five in equations two and two in equation first. दो से मल्टीप्लाई कर देंगे एक में और पांच से मल्टीप्लाई कर देंगे टू में, ठीक है। चलो करके देखते हैं बेटा। टू से मल्टीप्लाई करो, टू थ्री जा कितना हो जाएगा बेटा, six x minus two five जा ten y equals to two four जा एट, इक्वेशन नंबर थ्री। फिर फाइव से करो, फाइव नाइन जा forty five x minus five two जा ten y equals to five seven जा thirty five, equation number four. अब मैंने क्या रूल बताया था बेटा, जिस वेरिएबल को हमने इक्वल किया होता है, जिस वेरिएबल के कोफिशिएंट को हमने इक्वल किया होता है उसके साइन के पास जाते हैं। अगर दोनों वेरिएबल के पास साइन सेम होता है तो करेंगे सब्ट्रैक्शन, और दोनों वेरिएबल के पास साइन डिफरेंट होगा तो यानी दोनों वेरिएबल किसकी बात कर रहा हूँ, जिसका कोफिशिएंट आपने इक्वल किया है, उन दोनों का अगर साइन सेम रहेगा तो करेंगे सब्ट्रैक्शन, और अगर उन दोनों का डिफरेंट रहेगा तो करेंगे एडिशन। आ जाओ बच्चा, इन भाई साहब से पूछा तो दोनों के पास माइनस था, मतलब क्या है बेटा सेम, सेम होते ही हम करेंगे सब्ट्रैक्ट, माइनस प्लस माइनस कर दिया तो बेटा ये तो पूरा कट जाएगा। माइनस फोर्टी माइनस में से सिक्स लेस करेंगे तो माइनस थर्टी नाइन एक्स आ जाएगा, equals to minus thirty five में से एट लेस करेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी सेवन, माइनस ट्वेंटी सेवन। तो भैया माइनस माइनस से गया, x की वैल्यू आ जाएगी twenty seven divide by thirty nine. Three से करो, थ्री नाइन ज़ा थ्री थर्टीन ज़ा, तो सर x की वैल्यू कितनी आ गई, सर x की वैल्यू आ गई है नाइन डिवाइड बाई थर्टीन।
अब अगर x की वैल्यू थर्टीन आ, नाइन अपॉन थर्टीन आ चुकी है तो अब क्या करेंगे सर? कुछ नहीं, जो हमेशा करते आए हैं। क्या करते आए हैं बेटा? बस पुट करेंगे। किसमें? किसी भी इक्वेशन में पुट कर दो। तो लिखेंगे put x equals to nine upon में थर्टीन इन इक्वेशन, किसमें करें बताओ बेटा? फर्स्ट सेकंड थर्ड कुछ में भी कर लो, चलो फर्स्ट में कर लेते हैं। तो पहला वाला क्या है बेटा? पहला वाला बोलता है three x minus five y equals to four. ठीक है, पहला वाला बोल दिया तो पहले वाले से दोस्ती करना स्टार्ट करो। थ्री एक्स के जगह पर रखेंगे थ्री इंटू नाइन अपॉन में thirteen minus five y equals to four. Nine three ज़ा ट्वेंटी सेवन अपॉन में thirteen minus five y equals to four. इस भाई साहब को भेज देंगे दूसरे साइड, यानी minus five y equals to four minus twenty seven by thirteen. इनको अपॉन वन करके करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, यानी minus five y equals to thirteen four ज़ा कितना होता है fifty two minus twenty seven one जा ट्वेंटी सेवन अपॉन में थर्टीन वन जा थर्टीन। तो लेस करेंगे बेटा, ट्वेंटी सेवन टू जा होता है फिफ्टी टू, टू कम करेंगे तो ट्वेंटी फाइव अपॉन में थर्टीन। इस फाइव से इधर मल्टीप्लाई कर दो, यानी y equals to minus twenty five upon में थर्टीन इंटू फाइव, फाइव वन जा फाइव फाइव जा, तो सर y की वैल्यू आ गई है माइनस फाइव अपॉन में थर्टीन। तो सर x की वैल्यू नाइन अपॉन थर्टीन, y की वैल्यू माइनस फाइव अपॉन में थर्टीन। अब इन दोनों की वैल्यू को दोनों इक्वेशंस में रख करके चेक कर लो बेटा कि लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड सेम आता है कि नहीं। अगर सेम आ जाएगा तो आपका आंसर करेक्ट माना जाएगा और अगर सेम नहीं आया तो ये आंसर गलत माना जाएगा। तो ऑन द स्पॉट आप अपने आंसर को भी चेक कर सकते हो। बताओ इज दैट क्लियर? कुछ भी नया नहीं है, बस एक ही कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं। इस वाले भाई साहब को पकड़ेंगे, दूसरे वाले भाई साहब में मल्टीप्लाई, और दूसरे वाले भाई साहब को पकड़ेंगे तो पहले वाले में मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करके सेम साइन आया तो सब्ट्रैक्ट, और अगर डिफरेंट साइन आया तो एडिशन। बस दो स्टेप रखना है याद, उसके बाद एलिमिनेशंस की धज्जियाँ उड़ जाएंगी बेटा, आपकी नहीं एलिमिनेशंस की, वो खुद एलिमिनेट हो जाएगा। ठीक है, done, clear, good, very good बेटा। आइए पहले क्वेश्चंस के लास्ट क्वेश्चंस पर चलते हैं, यानी 3.2, 3.3 के फर्स्ट क्वेश्चंस के फर्स्ट सबसेक्शन, फर्स्ट क्वेश्चन नंबर के सबसेक्शन नंबर 4 पर चलते हैं, जो कि लास्ट क्वेश्चन है।
आइए इसको करते हैं बेटा। अब ये अपने आप में ही थोड़ा सा देखने में डरावना लग रहा है, तो पहले हमें लीनियर इक्वेशंस बनाना पड़ेगा क्योंकि ये रेशनल फॉर्म में दिया हुआ है, तो हमें लीनियर इक्वेशंस में बनाना पड़ेगा। कैसे करेंगे बेटा? कुछ नहीं सर जी, आपने तो सिखाया था, बस इसको मल्टीप्लाई करो। थ्री एक्स जा कितना हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस है दे दिया सर, टू टू जा कितना, फोर वाई, नीचे थ्री टू जा सिक्स आएगा, सिक्स का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो sir minus six, equation number one. अरे समझा क्या बेटा, समझ में आया? कुछ था इसमें नहीं। क्या किया सर, थ्री का एक्स में किया थ्री एक्स, सर टू का टू में किया फोर वाई। अब थ्री टू जा नीचे का नीचे से करेंगे तो सिक्स आएगा, और सिक्स को भेज देंगे इधर तो माइनस सिक्स, मतलब सिक्स वन जा सिक्स, माइनस था तो माइनस सिक्स हमने रख दिया। अब three x plus four y equals to minus six, equation number one. Sir ji इसको क्या करें, इसको करें वन अपॉन वन यानी एक्स अपॉन वन, फिर से सर जी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो कर दो ना बेटा, काहे को देख रहे हो। देखो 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 क्वेश्चंस को देखना अच्छा ही अच्छी बात है। थ्री एक्स जा three x, sir y one जा minus y, sir three three जा, थ्री देखो इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो थ्री आ जाएगा, इसको इधर भेज दूंगा तो थ्री थ्री जा कितना हो जाएगा सर नाइन, इक्वेशन नंबर टू कर दिया सर जी। अब बताओ क्या करना है। अरे बेटा मैं ही बताऊं क्या स्टेप है दूसरा नंबर। पहला नंबर, पहला स्टेप क्या कहता है कि बेटा लीनियर इक्वेशन जैसे ही मिले सबसे पहले देखो किसी एक वेरिएबल के दोनों कोएफिशिएंट सेम है कि नहीं, और अगर नहीं है तो सबसे पहले उसको क्या करना पड़ेगा, सेम। तो आ जाओ भैया इनसे पूछते हैं, भैया वाई का सेम नहीं है, भैया एक्स का, अरे ये तो दे दिया, अब करना पड़ेगा, नहीं नहीं कर सकते। क्यों सर, क्यों नहीं कर सकते? बेटा यही तो हम कर रहे थे हर क्वेश्चंस में, हर इक्वेशन में यही कर रहे थे कि हम दोनों वेरिएबल यानी जो भी एक वेरिएबल को हटाना है उसके कोएफिशिएंट को सेम करके हम प्लस माइनस करके हटा देते थे। इन भाई साहब ने तो पहले ही सेम करके दे दिया है। तब हम दूसरे स्टेप पर चले जाएंगे। दूसरा स्टेप क्या कहता है कि अगर जिन वेरिएबल को हटाना है उनके कोएफिशिएंट सेम है, उसके साथ साथ उनका साइन सेम होगा तो करेंगे सब्ट्रैक्शन, और अगर साइन डिफरेंट होगा तो करेंगे क्या करेंगे, क्या करेंगे एडिशन। वेरी गुड बच्चों। अब ये दोनों का साइन सेम है, प्लस प्लस है तो कर देंगे सब्ट्रैक्शन। तो कर दो ना बेटा, किसका वेट कर रहे हो सर, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस, ये तो चला जाएगा। अब फोर में एक ऐड करेंगे तो सर फाइव वाई आ जाएगा, equals to minus nine minus six मिल करके माइनस फिफ्टीन हो जाएंगे। तो सर वाई की value minus fifteen divide by five यानी फाइव वन ज़ा फाइव थ्री ज़ा, तो सर वाई की वैल्यू माइनस थ्री आ गई। अरे समझा कि नहीं बेटा, समझ में आ गया? वाई की वैल्यू माइनस थ्री कैसे आई समझ में आ गया? कोई डाउट, कोई परेशानी नहीं ना? आइए सर आगे क्या करें? कुछ नहीं बेटा, वही करना है जो करते आए हैं। Y की वैल्यू को उठाओ, एक या दो में रख दो। तो हम सर रख देते हैं put y equals to minus three in equation, in equation first. तो सर फर्स्ट क्या है, three x plus four y equals to minus six. Y की वैल्यू माइनस थ्री रखो जी, रख रहे हैं, बहुत बहुत मेहरबानी करेंगे आपके ऊपर हम। तो three x plus four into minus three equals to minus six. तो sir ji three x minus three हो जाएगा ट्वेल्व, माइनस थ्री फोर जा ट्वेल्व इक्वल्स टू माइनस सिक्स। अब इन भाई साहब को वहाँ भेजेंगे, यानी three x equals to minus six में प्लस ट्वेल्व हो जाएगा। तो भैया three x equals to twelve में से सिक्स लेस करेंगे आएगा सिक्स। तो एक्स की value six divide by three, three one जा थ्री टू जा, तो सर जी एक्स की वैल्यू आ चुकी है हमारे पास टू, सर वाई की वैल्यू आ चुकी है हमारे पास माइनस थ्री। यही हमारा आंसर होगा। अरे समझा कि नहीं बेटा, बताओ समझ में आ रहा है? एलिमिनेशन एलिमिनेट हो रहा है दिल से भी और दिमाग से भी। किसी और को एलिमिनेट मत कर देना, सिर्फ इसी को एलिमिनेट करना। दिल से किसी और को एलिमिनेट मत कर देना, सिर्फ इसको एलिमिनेट करना। ठीक है, डन, क्लियर, बेहतरीन बच्चों, बहुत अच्छा बहुत अच्छा, वेरी गुड, शाबाश, क्या बात है। बस यही एनर्जी, यही जोश चाहिए हर चीज़ को करने के लिए। उसके बाद तो Maths क्या है, Maths तुम खुद रोले रोड़े रो, रोले उड़ाओगे बेटा। चल हाँ जी, यानी हमने क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट कर लिया है। अब बात आती है वर्ड प्रॉब्लम की, तो वर्ड प्रॉब्लम का अलग सेशन लेकर के आऊँगा एज प्रॉमिस्ड कि बच्चा दोनों को मिक्स नहीं कर सकता, क्योंकि एक बच्चा जिसको वर्ड प्रॉब्लम से डर लगता है उसके लिए मैंने लास्ट क्लास में भी अलग से बनाया था और अलग लेकर के आया था सेशन। इस बार भी इस, इस प्रैक्टिस सेट का भी अलग टॉपिक लेकर के आऊँगा। किस किस पर कमांड बनानी है, ये क्वेश्चन जहाँ भी दिखे ना बेटा इनको उड़ा डालना, प्रैक्टिस कर लेना, चाहे पीवाईक्यू में दिखे, चाहे आपके किसी स्कूल में कराया जाए, चाहे मैं खुद ज़्यादा से ज़्यादा करवाऊंगा, या आपकी NCERT में हो, या किसी भी बुक में अगर इस टाइप के क्वेश्चंस, मतलब age based, number based, fraction based, boat stream based, time and distance based, इन सब बेस्ड पर अगर आपको क्वेश्चंस कहीं भी दिखता है उड़ा देना बेटा, क्योंकि एक से लेकर के चैप्टर फाइव तक ये क्वेश्चंस आपको देखने मिल सकते हैं। इसी टाइप में चाहे आपसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी पूछ सकता है, इसी टाइप में लीनियर इक्वेशन भी पूछ सकता है, इसी टाइप में आपको मतलब यही आगे पीछे करके आपका एरिथमेटिक प्रोग्रेशंस में भी नंबर के बेस पर पूछ सकता है। मतलब इनमें से कोई ना कोई आपको एक टॉपिक दिख जाएगा एक चैप्टर वन, वन से चैप्टर फिफ्थ के बीच बीच में। तो बेटा इनका कोई भी क्वेश्चन हर चैप्टर में दिखे, हर चैप्टर में उड़ाओ बेटा, ठीक है, डन।
आइए, कुछ बच्चे जो नए हैं बच्चों, अगर हमारा बैच ज्वाइन करना चाहते हो जिसमें आपको प्रैक्टिस बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेशंस का करना है, मतलब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऐसे कि जो बोर्ड में आते ही आते हैं, कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो आने वाले ही हैं बोर्ड में, प्लस उसके साथ साथ बेटा जो आप मार्केट में सैंपल पेपर खरीदते हो वो भी नहीं खरीदना होगा। सिर्फ मैं Maths का आपको पंद्रह से सैंपल पेपर एडवांस जो इस साल आ सकता है उस पर बेस बना करके दूंगा बेटा, खुद अपने हाथों से क्वेश्चंस को डिजाइन करूँगा। ऐसे क्वेश्चंस जिसकी चांसेस हंड्रेड में से नाइन्टी परसेंट रहेंगे आपके बोर्ड में आने के लिए। प्लस इसके साथ साथ अदर फैकल्टीज़ भी, इसमें साइंस के भी, एस एस टी के भी, इंग्लिश के भी, सभी के सभी पंद्रह पंद्रह अलग अलग से सेट आपको सैंपल पेपर में मिलेंगे। आपको कुछ कहीं नहीं खरीदना है बेटा। प्लस प्रैक्टिस सेट वो हमारी सीरीज चल रही है बेटा इसी बैच में, Nipun Batch में, आप इसको फटाफट ज्वाइन कर लीजिए। हमारा कोड है वाई नाइन टू नाइन, इसको यूटिलाइज करोगे तो आपको मैक्सिमम सेवनटीन परसेंट ऑफ लगेगा, यानी ये इस पर फाइव डबल नाइन पर भी आपको सेवनटीन परसेंट ऑफ हो जाएगा और आपको कुछ अप्रॉक्स फाइव एट्टी फाइव या फाइव एट्टी फोर के समथिंग में ये आपको मिलेगा बेटा। इसका बेनिफिट आपको तब समझ में आएगा जब सारे बच्चे क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए बुक खरीदने जाएंगे और आप पहले ही, और आपको पता है बेटा ये हमारा बैच जो है ना, जो वर्कशीट सॉल्यूशंस की है, जो उसमें दो चैप्टर हो गए हैं बेटा, मात्र ट्वेल्व चैप्टर और बचे हैं और मेरा टारगेट है कि मैं जुलाई एंड तक वर्कशीट आपसे कंप्लीट करवा लूँ। सोचो अगर वर्कशीट आप जुलाई या अगस्त एंड तक, अगस्त एंड तक आप दो महीनों में वर्कशीट खत्म कर लेते हो, मतलब Maths आपने पूरी खत्म कर ली बच्चा। प्रैक्टिस आपको पता चल गया कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, बस उसी टाइप के क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस में मतलब आगे सॉल्व करने हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट, फिर जब आपका बोर्ड नज़दीक आएगा तो सारे बच्चे सैंपल पेपर की तरफ भागते हैं, नहीं जाना, प्रीवियस ईयर की तरफ भागते हैं, नहीं जाना है बेटा, क्योंकि मैं आपको इसी में सब कुछ करवा रहा हूँ। सैंपल पेपर मैं खुद करवाऊंगा और उसकी डिज़ाइन क्वेश्चंस मैं खुद कर रहा हूँ बेटा, किसी और से नहीं करवा रहा हूँ। बाकी मार्केट में जो बुक्स मिलेंगी उसमें कोई और बंदा लिखा रहता है, कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन रहता है, लेकिन इसमें मैं पंद्रह सेट का खुद मैं करवा रहा हूँ। तो डेफिनेटली मुझ पर विश्वास करके इस बैच में जुड़ जाओ बच्चा, डेफिनेटली आपको बहुत हेल्प मिलेंगे। इसके अलावा रिकॉर्डेड वीडियो भी अवेलेबल है। अगर किसी चैप्टर में कोई डाउट है, सपोज करो मैं आपको तीसरा चैप्टर पढ़ा रहा हूँ और आपके स्कूल में या कहीं और पर आपको कोई और चैप्टर आ रहा है, तो बेटा आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, फटाफट जाना, रिकॉर्डेड वीडियो वहाँ पे हर चैप्टर की अवेलेबल है, डिटेल में अवेलेबल है बेटा, तो उसको आप आराम से देख लोगे, वहाँ पर रिविजन करके आप जा करके एग्जाम दे सकते हो बच्चा। उसके साथ साथ डाउट सेशन इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है। डाउट सेशन मतलब अगर आपको लगता है कभी मुझसे आपको कनेक्ट होना है कि मैं सर से बात करना चाहता हूँ, कोई इस टॉपिक्स में डाउट लग रहा है, कैसे करना है, हम डिमोटिवेट हो चुके हैं, पढ़ रहे हैं लेकिन रिजल्ट में मार्क्स नहीं, मतलब हमारा रिजल्ट नहीं आ रहा है, स्कूल में मार्क्स नहीं आ रहे हैं, इन सभी चीज़ों का डाउट सेशन भी रखा गया है इसमें पर्सनली वन ऑन वन रखने के लिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही इंपैक्टफुल है बेटा। इतना कम जो कि रिचार्ज भी है, दो महीने का रिचार्ज कराओगे तो वो भी छः सौ से ज़्यादा हो जाता है बेटा। इसमें फाइव एटी फोर या फाइव सेवेंटी फोर के अराउंड में पूरे साल का ये मैं आपको गारंटी के साथ दे रहा हूँ बेटा कि एक बार हमसे जुड़ करके देखो, फिर आपको समझ में आ जाएगा बच्चा। अगर आपको लगता है कि नहीं सर सैंपल पेपर हमारे पास है, हमें सिर्फ रिकॉर्डेड वीडियो दे दो, तो हम बच्चा ये दे देंगे आपको। हमारा दूसरा बैच है Pragati batch 349, कोड याद रखना आपके आनंद सर का कोड है 929, आपके प्यारे आनंद सर का सिर्फ यही कोड है बेटा Y929, जिसमें आपको सेवनटीन मैक्सिमम 17% ऑफ का ऑफ आपको मिल जाएगा बेटा। इसको ध्यान में रखना बच्चा। इसके साथ साथ अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, नोटिफिकेशन ऑन कर लेना बेटा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेशन और बहुत ही बोर्ड में आने वाले क्वेश्चंस भी यूट्यूब में मैं फ्री में करवा रहा हूँ। तो अगर आप अफोर्ड नहीं कर पाओगे इस इतनी कम प्राइस को भी, तो भी यूट्यूब पर हमसे जुड़ना ना भूलो बेटा, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, सो दैट आपको इंपॉर्टेंट जो बोर्ड में आते ही हैं क्वेश्चंस उसको मिस ना हो पाए, उसका नोट्स प्रॉपर बना सको। उसके साथ साथ अगर आपको वर्कशीट और क्लास की पीडीएफ अगर चाहिए होंगी बेटा, तो याद रखना हमारा चैनल है जो टेलीग्राम चैनल है at the rate Sankalp Bharat foundation, ये सर्च कर लेना बेटा, at the rate Sankalp Bharat foundation. आ, उसके अलावा डिस्क्रिप्शन में भी आपको इन सभी के लिंक मिल जाएंगे, तो इसको ज्वाइन कर लो। यहाँ पे इस क्लास की पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड हो जाएंगी। सपोज करो अगर आपको प्रैक्टिस करना है या मैंने जो सॉल्यूशंस करवाया है उसको आपको देखना है, तो मैं इस ग्रुप में डलवा देता हूँ हर क्लास के बाद, वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके अपना प्रैक्टिस कर सकते हो बेटा, ठीक है। उसके साथ में साथ एक और है, एक प्यारा सा आपके आनंद सर का छोटा सा चैनल है अड्डा मैथ्स पाठशाला करके। इस मैथ्स पाठशाला में आपको ट्रिक्स मिलेंगे, टिप्स मिलेंगे और कुछ मोटिवेशनल्स, मोटिवेशनल्स भी मिलेंगे। अगर आपको डिमोटिवेट हो रहा है तो थोड़ा बहुत आपके आनंद सर द्वारा लिखी हुई जो भी पोएम्स रहती हैं, जो भी शायरीज रहती हैं या कुछ शॉर्ट ट्रिक्स है, इस चैनल पर आपको वो प्रोवाइड होती रहेंगी, जो कि विद इन एक सेकेंड के अंदर अंदर आपको ज़्यादा नहीं दिखना है, एक सेकेंड दो सेकेंड में जो भी लाइक एक मिनट दो मिनट के अंदर, एक सेकेंड नहीं एक मिनट के अंदर अंदर आप इसको देख सकते हो। इसको सब्सक्राइब जरूर कर लेना बेटा और अपने सारे दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर लेना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अगली क्लास मतलब आपका वर्ड प्रॉब्लम वाले क्वेश्चंस में क्वेश्चन नंबर टू के साथ मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बेटा। Bye bye, take care, God bless you, all the best, have a nice day, bye bye बच्चों। अपना भी ख्याल रखना और अपने परिवार का भी। Take care, God bless you.